स्री अखलेश यादो जी लोगसवा के नव निर्वाचित अद्दे जी को मैं बहुत बहुत बधाई और शुब कामनाई देना चाहता हूँ जहां बधा मंती जी और हमारे साथ ही लीडर ओपोजिशन नी आपको बधाई दी है वहीं मैं भी उनसे जुड़ करके आपको बधाई देना चाहता हूँ आप इस सदन के स्पीकर दुबारा चुने गए हैं आपके पास पास साल का जहां अनुभव रहा है वहीं आपके पुराने और नए सदन का भी आपको अनुभव रहा है मैं अपनी तरफ से अपने साथ के सभी सदस्यों की तरफ से बहुत बहुत बधाई और शुकाना देता हूँ जिस पत पर आप बैठे हैं इससे बहुत दौरफ सारी पनप्राई जुड़े हुई हैं और हम सब यहीं मानते हैं के बिना भी धवाब के आगे बढ़ेगा और लोग सबा के अधेश के रूप में आप हर सांसत और हर दल को बरावरी का मौका और सम्मान देंगे निस्पक्षता इस महान पद की महान जिम्मेदारी है आप लोगतांतिक न्याय के मुख न्यायदीज की तरह बैठे हैं हम सबकी आप से अपिक्षा है कि किसी भी जन प्रदिनेदी की आवाज दवाई न जाए और नहीं निस्कासन जैसी कारवाई दुबारा सदन की गरिमा को ठेस मौचाए आपका अंकुष बिपक्ष पे तो रहता ही है लेकिन आपका अंकुष सत्ता पक्ष पे भी रहे अद्देश मौदे आपके इसारे पर सदन चले इसका उल्टा न हो हम आपके हर नियाई संगत फैसले के साथ खड़े हैं मैं एक बार फिर आपको इस अद्देश पत पे बैठने के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं सदन में पहली बार आया हूँ ये नए सदन में मुझे लगा कि हमारे स्पीकर की कुरसी बहुत उची होगी क्योंकि मैं जिस सदन को छोड़के आया हूँ अद्देश जी उसकी कुरसी बहुत उची है मैं अद्देश जी किसको कहूँ कि ये कुरसी और उची हो जाए जहां ये नया सदन है वही मैं आपकी पीट के पीशे देख रहा हूँ पत्थर तो सही लगे हैं सब कुछ अच्छा लगाए लेकिन कुछ दरार में मुझे कुछ सीमेंट अभी भी लगा दिखाई दे रहा है अद्देश मोद है मुझे उम्मीद है कि आप जितना सत्ता पश्का सम्मान करेंगे उतना ही विपक्ष का सम्मान करके हमें भी अपनी बात रखने का मुझा देंगे मैं आपको बढ़ाई देता हूँ शुकार ने देता हूँ हर तरीके साथ आपके साथ हैं बहुत धन्यवादे